मित्रों अगर आप शिव जी के अनन्य भक्त हैं और अगर आपको ऐसा लगता है कि आपका सारा काम देवों के देव महादेव करते हैं तो ये वीडियो निश्चे ही आपके लिए है तो तयार हो जाए आपको शिव जी से जुड़ी कुछ रोचक बाते तथा शिवलिंग से ज जो शायद आपको नहीं पता है अगर आप किसी प्रॉब्लम में है कोई कश्ट है या कोई मनुकाम ना है तो ये वीडियो देखे आपके सारे समस्या का निवारन इस वीडियो में हो जाएगा वैसे तो शिवलिंग पर सबसे ज्यादा स्वच जल या फिर कच्चा दूद च शुब माना जाता है क्योंकि समुद्र मंधन के दौरान भगवान शिव ने विश को निगल लिया था तो इस कारण से उनके शरीर में काफी ज्यादा जलन और आन्य समस्याएं होने लगी थी तब माता काली ने मातारा का रूप लिया मातारा दस महाविद्याओं में से एक ह इन्हें उग्रह और सौम्य दोनों माना गया है जब शिव जी ने विश पिया तो उनके गले में तीव्र जलन हुई तब वो देवी तारा के पास गए यहां मातारा का सौम्य रूप सामने आया माने शिव जी को किसी नवजात शिशु की तरह अपना स्तनपान कराया और इस से शिवलिंग पर दूद चड़ाया जाता है इसके साथ ही शिवलिंग पर सिर्फ गाय के दूद को ही चड़ाया जाता है इसके पीछे भी एक कारण है जब मातारा ने शिव जी के दूद पिलाया तो उनके अंदर मातरित्व के भाव थे अतहर शिव जी को मा का दूद मिला तो इससे आपके शत्रू का नाश नहीं होगा. शत्रू नाश के लिए शिवलिंग पर धर्म ब्रथों के अनुसार निम्म चीजे चड़ाई जा सकती हैं जैसे. एक, अगर आप अपने शत्रू का नाश करना चाहते हैं या फिर आप उसकी नकारात्मक शक्तियों से बचना चाहते हैं तो इसके लिए आपको शिवलिंग पर सर्सों का तेल चड़ाना शत्रू के नाश करने के लिए तथा शत्रू के हर प्रकार के वारसे बचने के लिए 2. अगर आप अपने शत्रू को किसी भी प्रकार की शारीरिक पीरा पहुंचाना चाहते हैं, तो इसके लिए आप शिवलिंग पर काले तिल चड़ा सकते हैं। आपके काम में बाधा पहुंचा रहा हो, आपको शारीरिक कश्ट दे रहा हो, तभी ये उपाय करें। शत्रू को शारीरिक हानी पहुंचाने वाले उपायों को बेवजह नहीं करना चाहिए। अब आए जानते हैं, आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक जैसी समस्याओं को दूर करने के लिए शिवलिंग पर क्या चड़ाना चाहिए। 1. सुख शांती के लिए उपाये। अगर आपके जीवन में किसी भी प्रकार की परेशानी है और आप तमाम कोशिश के बाद भी उस परेशानी से छुटकारा नहीं पा रहे हैं तो इसके लिए आप शिवलिंग पर श्रद्धा पूरवक दही चड़ाएं तो बहुत जल्दी आपके जीवन से समस्त प्रकार की की समस्याइन धीरे-धीरे ठीक हो जाएगी और आगमन के नए रास्ते नजर आने लगेंगे. 4. मान सम्मान प्राप्ति के लिए उपाए अगर किसी भी कारण से आपके घर में आपके परिवार में या फिर पूरे समाज में आपका मान सम्मान कम हो गया है तो मान सम्मान की प्राप्ती के लिए आप शिवलिंग पर चंदन चड़ाए शिवलिंग पर चंदन चड़ाने से व्यक्तित्व आकर्शन बढ़ता है, जिससे मान सम्मान में बढ़ उतरी होती है पांच, गुस्से को शांत करने के लिए उपाए अगर आपको छोटी छोटी बातों पर गुस्सा आ जाता है या फिर ना चाहते हुए भी आपकी जुबान से कुछ ऐसे शब्द निकल जाते हैं जो दूसरे के दिल को दर्द पहुंचाते हैं तो ऐसे में आपको शिवलिंग पर प्रते दिन शहद चड़ाना चाहिए शहद चड़ाने से व्यक्ति की वानी में मिठास आती है जिससे हर कोई आपसे फ्रेम पूर्वक बाते करना पसंद करने लगता है 6. खुद के अंदर कम्यों को दूर करने के लिए उपाए भान चड़ाने से हमारी कमियां और बुराईयां दूर होती हैं। अगर आपको ऐसा लगता है आप शारीरिक और मानसिक दोनों तरीके से कमजोर हैं और तमाम कोशिश करने के बाद समस्याओं का समाधान नहीं हो रहा है तो इसके लिए आप प्रते दिन शिवलिंग पर देसी घी चड़ाएं और भूलेनात से अपने शब्दों में शारीरिक और मानसिक शक्ती बढ़ाने की प्रार्थना करें तो बहुत जल्दी आपके अंदर नहीं उर्जा आएगी जिससे आपको शारीरिक और मानसिक दोनों प्राकार की शक्ती का आभास होगा आठ खुद को पवित्र और शुधर रखने के लिए उपाए अगर आप चाहते हैं कि सदैव आपके मन में शुधर विचार आए और आपका मन सदैव पवित्र रहे तो इसके लिए आप शिवलिंग पर इत्र चड़ाएं इत्र चड़ाने से मन में कभी भी गलत कार्य को करने का विचार नहीं आता है जिससे हमारा मन सदैव अच्छे काम के लिए प्रेरित होता है और जब आप अच्छे काम करेंगे तो आपको खुद बखुद पवित्रता का एहसास होगा इसलिए आप लोग खुद को पवित्र और शुधर रखने के लिए शिवलिंग पर इत्र चड़ा सकते हैं वैसे तो शिव जी पे कितने भी वीडियो बना ले वो कम ही होंगे लेकिन कुछ काम की बाते आप सबको इस वीडियो के माध्यम से बताने की कोशिश हमने किया है आशा है ये छोटा सा प्रयास आप सबको पसंद आया होगा और अगर आप भविश्य में भी ऐसे वीडियो देखना चाहते हैं तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें